दोस्तों ये है Yamaha R15 V3 का newly launch metallic red colour. इसमें फोर कलर का ऑप्शन मिलता है और डुअल चैनल एबीएस के साथ आती है। ये है इसका Metallic Red Colour और ये है दोस्तों इसका रेसिंग ब्लू कलर। तो आपको कौन सा कलर अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो इस वीडियो में इसके फीचर्स, माइलेज और प्राइस को लेकर बात करने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पर आपको मिल जाता है एक ट्रांसपेरेंट विंड शील्ड का ग्लास और जिसके ऊपर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको प्रीमियम क्वालिटी के साइड मिरर मिल जाते हैं, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको मैट फिनिश में ब्लैक कलर का वाइजर मिल जाता है। नीचे की साइड में भी आपको डिजाइन मिल जाती है और इसमें आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाती है और इसके हेडलैम्प में भी आपको फुली एलईडी लाइट मिलती है। और साइड में आपको मिल जाता है R15 की बैजिंग। और इसके साइड में चलें तो यहाँ पर आपको शार्प टाइप के नॉर्मल वल वाले इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। इसमें आप एलईडी के इंडिकेटर भी लगवा सकते हो जो कि ऑप्शनल हैं। और नीचे की साइड में आपको R15 और वर्जन 3.0 की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और इसके ऊपर की साइड में आपको VVA variable valve actuation की ब्रांडिंग मिल जाती है, जैसा कि इसमें VVA technology मिल जाती है जो कि एक रेसिंग फीचर्स है, आपको इस बाइक में मिल जाता है। और यहाँ पर आपको ABS की ब्रांडिंग मिल जाती है, जैसा कि इस बाइक में आपको डुअल चैनल ABS मिल जाता है। और इसके फ्रंट में आपको 282 mm की डिस्क ब्रेक मिल जाती है ABS braking system के साथ में। और इसके फ्रंट में आपको मिल जाते हैं टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन। दोस्तों इसके फ्रंट वाले टायर के साइज़ की बात करें तो 100 बाई 80 17 सेक्शन का टायर साइज़ मिल जाता है, जो कि ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं एमआरएफ कंपनी के। इसमें आपको 17 इंचेस के ब्लैक कलर के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। और इसके रियर की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको 220 mm की ABS की डिस्क ब्रेक मिल जाती है ABS के साथ में। और यहाँ पर आपको 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। और इसके टायर के साइज़ की बात करें रियर वाले की तो 140 बाई 70 सेक्शन का टायर साइज मिल जाता है। इसका रियर वाला टायर रेडियल का दिया गया है, जैसा कि ये काफ़ी चौड़ा भी है। और इसके रियर वाले सस्पेंशन की बात करें तो मोनो क्रॉस लिंक्स टाइप का सस्पेंशन आपको इसमें मिल जाता है रियर में, जैसा कि आपको एक स्पोर्ट्स बाइक और रेसिंग बाइक में देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको एक टायर हगर मिल जाता है जो कि काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है। और इसका जो टायर है वो रेडियल का है और काफ़ी चौड़ा टायर आपको यहाँ पर मिल जाता है रेसिंग पर्पज़ के हिसाब से। और इसके ऊपर की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी डिज़ाइन देखने को मिल जाती है रेड फिनिश के साथ। और इसकी टेल लैम्प की बात करें तो इसमें आपको एलईडी टेल लैम्प देखने को मिल जाती है, जैसा कि आप इसकी टेल लैम्प को देख सकते हो, काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है। और यहाँ भी आपको रिफ्लेक्टर मिलते हैं और साइड में आपको नॉर्मल बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं। इसके रियर वाले मडगार्ड के ऊपर आपको दोनों साइड में रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाते हैं। और इसके ऊपर की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको पिलियन वाली सीट मिल जाती है और जो कि थोड़ी सी कंफर्टेबल नहीं रहती है पिलियन के लिए, क्योंकि इसकी हाइट भी काफ़ी ज़्यादा है और क्वालिटी काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको मिल जाती है। और राइडर वाली सीट भी आपको काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की मिल जाती है। कुशनिंग भी काफ़ी सॉफ्ट दी गई है। यहाँ पर आपको लॉकर दिया गया है सीट को निकालने के लिए।
अब इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ भी आपको साइड पैनल पर डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। और इसका जो फ्यूल टैंक है दोस्तों वो काफ़ी मस्कुलर सा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि रेड ग्लॉसी फिनिश में दिया गया है। यहाँ पर आपको Yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है, लोगो मिल जाता है और यहाँ पर आपको थोड़ी सी डिज़ाइन इसके फ्यूल टैंक पर मिल जाती है। और इसका जो फ्यूल टैंक है वो काफ़ी चौड़ा यहाँ पर आपको मिल जाता है। 11 लीटर इसमें आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है दोस्तों। यहाँ पर आप इसके फ्यूल टैंक के कैप को देख सकते हो। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ से आप इसके कलर को देख सकते हो। Metallic red colour आपको Yamaha R15 के ऊपर कैसा लग रहा है आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। और इसके राइडर के लिए भी आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको प्लियन के लिए भी एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है जो कि एल्यूमिनियम के दिए गए हैं। और इसके रियर की साइड में आपको एक साडी गार्ड देखने को मिल जाता है। ओवरऑल इसकी जो डिज़ाइन है वो रेसिंग स्पोर्ट्स बाइक के हिसाब से डिज़ाइन की गई है। और यहाँ पर इसके नीचे की साइड में देखोगे तो इसका जो चैन सेट है वो ओपन दिया गया है। इसमें आपको ओपन चैन सेट कवर मिल जाता है और इसमें आपको साइड स्टैंड भी मिल जाता है, जिसके अंदर आपको इंजन कट ऑफ का सेंसर भी देखने को मिल जाता है और 170 mm की इसकी ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। अब मैं ले चलता हूँ आपको इसके इंजन की दूसरी साइड में। अगर आप इसको साइड से देखोगे तो यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन भी नहीं मिलता है और यहाँ पर आपको एक लेग गार्ड भी नहीं मिलता है, क्योंकि ये एक रेसिंग बाइक है और यहाँ पर आपको Yamaha की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं इसके इंजन और पावर की, तो यहाँ पर आपको 155 सीसी का liquid cooled four stroke S O S C four valve का इंजन मिल जाता है। इसकी मैक्सिमम पावर है 18.6 पी एस की 10,000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 14.1 एन एम का 8500 आरपीएम पर। इसमें आपको 6 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है और यहाँ पर आपको इसके इंजन की साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको एक कैटेलिटिक कन्वर्टर के ऊपर ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाएगा, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों। और कैटेलिटिक कन्वर्टर इसके इंजन के नीचे की साइड में है और यहाँ पर आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है। यहाँ पर आपको जो है एक ब्रेक पैड देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको जो है थोड़ी सी डिज़ाइन मिल जाती है। यहाँ पर आपको जो है एबीएस का पूरा सेटअप देखने को मिल जाएगा और प्लेन के लिए भी यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया है और इसकी जो सीट हाइट काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगी। और इसकी एग्जॉस्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है सिल्वर फिनिश में एग्जॉस्ट मिल जाता है। मेटल की प्लेट इसके दोनों साइड में आपको देखने को मिल जाती है। ये पूरा ब्लैक मैट फिनिश में है, यहाँ पर आपको कार्बन फिनिश देखने को मिल जाती है। तो अब मैं आपको इसके एग्जॉस्ट का और इसके इंजन का साउंड आपको सुना देता हूँ। तो यहाँ से मैं इसकी चाबी को ऑन कर लेता हूँ। तो जैसा कि ये बाइक ऑन हो चुकी है तो यहाँ पर मैं इसके सेल्फ को दबा देता हूँ। तो जैसा कि बाइक स्टार्ट हो चुकी है, तो अब आप दोस्तों इसके एग्जॉस्ट और इसके इंजन का साउंड सुन सकते हो। तो सबसे पहले आप इसके इंजन का साउंड सुन लो, आपको कैसा लग रहा है। अब मैं आपको इसके एग्जॉस्ट का सुना देता हूँ। तो यहाँ से आप सुन के मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो अब मैं बात करूँ इसके मीटर कंसोल की, तो यहाँ पर मैं इसकी चाबी को ऑन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले आपको इसमें हाई बडी देखने को मिल जाएगा और जैसा कि इसकी जो डिस्प्ले है वो डिजिटल दे रखी है। यहाँ पर आपको Yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है। यहाँ पर आपको main headlight, indication light, turn signal light, ABS light और यहाँ पर आपको जो है फ्यूल इंडिकेशन, यहाँ पर आपको किलोमीटर पर आवर स्पीड, यहाँ पर आपको आरपीएम लिमिट, यहाँ पर आपको जो है किलोमीटर की रीडिंग और यहाँ पर आपको जो है gear neutral light, turn signal light, engine malfunction light, shift timing light, BB indication light, gear position indication light, overall सारे इसमें आपको फीचर्स मिल जाते हैं इस मीटर कंसोल के अंदर, जैसा कि आपको एक स्पोर्ट्स रेसिंग बाइक में मिलते हैं। इसमें आपको सिक्स गियर मिल जाते हैं, जैसा कि आप इसकी स्क्रीन पर देख सकते हो। और यहाँ पर आपको ट्रिप और मीटर को एडजस्ट करने के लिए दो बटन देखने को मिल जाती हैं और यहाँ पर आपको ब्लैक फिनिश में एक हैंडल देखने को मिल जाता है। और इसके साइड के स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर आपको low beam, high beam switch और इसी के अंदर आपको जो है पासिंग का स्विच देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको टर्न सिग्नल स्विच, यहाँ पर आपको हॉर्न का स्विच दिया गया है और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है इंजन किल का स्विच देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है सेल्फ का स्विच दिया गया है। ये 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड 11.42 सेकंड में पकड़ लेती है और इसके फ्यूल टैंक में यहाँ भी आपको डिजाइन देखने को मिल जाएगी। अब मैं बात करूँ इसके माइलेज की, तो इसमें आपको 45 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाता है। अब मैं बात करूँ इसके ऑन रोड प्राइस कोलकाता की, तो आज की डेट में इसका ऑन रोड प्राइस कोलकाता का है एक लाख चौरासी हज़ार रुपये। ये बाइक अवेलेबल है TANUSHKA AUTO YAMAHA Madhyamgram Kolkata में। शोरूम की सारी डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो शोरूम पर विजिट कर सकते हैं और इस बाइक को आप परचेज कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। मैं ऐसे ही नई नई गाड़ियों की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। Thank you दोस्तों।